नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है YouTube channel D garden में। आइए जान लेते हैं देश भर के मौसम का पूर्वानुमान की देश भर के किन किन राज्यों में बारिश होने की संभावनाएं हैं। तो दोस्तों, एक बार फिर से देश के मैदानी राज्यों के उत्तरी भागों में बारिश होने की संभावना है। जी हाँ दोस्तों, इस समय एक नया डब्ल्यूडी पहाड़ी राज्यों पर पहुंच चुका है। जैसे कि आप सैटेलाइट पिक्चर में देख पा रहे हैं, इस समय जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड के अधिकतर भागों पर घने बादल छाए हुए हैं, जिससे अगले 24 से 48 घंटों के दौरान यानी कि 12 से 13 जनवरी में जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड की ऊंची पहाड़ियों पर भारी बर्फबारी होने के साथ साथ निचले इलाकों में बारिश होने की संभावनाएं बनी रहेंगी। और दोस्तों, मैदानी राज्यों की बात करें तो पंजाब के अधिकतर भागों पर जैसा कि आप देख पा रहे हैं इस समय बादल छाए हुए हैं और जैसे जैसे ये डब्ल्यूडी अगले आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान धीरे धीरे आगे की ओर बढ़ेगा तो ये बादल धीरे धीरे अगले आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान पंजाब के साथ साथ हरियाणा, एनसीआर दिल्ली और पश्चिम उत्तर प्रदेश के भी कुछ इलाकों में देखे जा सकते हैं, जिससे पंजाब, हरियाणा, एनसीआर दिल्ली और पश्चिम उत्तर प्रदेश के कुछ इलाकों में अगले आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान हल्की छुटपुट बौछारें या इक्का दुक्का स्थानों पर हल्की बारिश होने की संभावनाएं बनी रहेंगी। हालांकि ये बारिश होने की संभावनाएं पंजाब, हरियाणा और पश्चिम उत्तर प्रदेश के उत्तरी भागों में अधिक रहेंगी, यानी कि पंजाब के पठानकोट, गुरदासपुर, होशियारपुर, जालंधर, रूपनगर, लुधियाना, फतेहाबाद साहिब, पटियाला, संगरूर और हरियाणा के पंचकुला, चंडीगढ़, यमुनानगर, अंबाला, करनाल, सोनीपत, पानीपत इन जिलों के कुछ भागों पर हल्की या हल्की से सामान्य बारिश होने की संभावनाएं बनी रहेंगी। हालांकि एनसीआर दिल्ली की बात करें तो एनसीआर दिल्ली के उत्तरी भागों में हल्के आंशिक बादल तो दिखाई दे सकते हैं, लेकिन बारिश होने की संभावनाएं बहुत ही कम है। पश्चिम उत्तर प्रदेश की बात करें तो पश्चिम उत्तर प्रदेश के भी सहारनपुर, शामली, मुजफ्फरनगर, बागपत, बिजनौर, मुरादाबाद, मेरठ, हापुड़, गाजियाबाद, अमरोहा, रामपुर इन जिलों के कुछ भागों पर हल्की बौछारें या हल्की फुल्की बारिश होने की संभावनाएं अगले आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान बनी रहेंगी। इसके अलावा राजस्थान की बात करें तो वैसे तो राजस्थान के उत्तरी भागों पर हल्के आंशिक बादल दिखाई दे सकते हैं, लेकिन बारिश की बात करें तो राजस्थान के उत्तरी भागों में वैसे तो बारिश होने की संभावनाएं बहुत ही कम है, लेकिन गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू, झुंझुनू, सीकर इन जिलों के इक्का दुक्का भागों पर अगले आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान हल्की छुटपुट बूंदाबांदी या हल्की फुल्की बौछारें गिरने की संभावना है। इसके अलावा पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, मराठवाड़ा, विदर्भ, तेलंगाना, तटीय आंध्र प्रदेश, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु इन राज्यों के अधिकतर भागों में मौसम साफ व खुश्की बना रहेगा। हालांकि पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार के अधिकतर भागों पर अगले आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान सुबह के समय घना कोहरा छाने की संभावनाएं हैं। और दोस्तों, जैसे यह डब्ल्यूडी तेरह जनवरी के बाद में धीरे धीरे आगे की ओर निकल जाएगा तो मैदानी राज्यों में एक बार फिर से उत्तरी हवाएं चलना शुरू हो जाएंगी, जिससे राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, एनसीआर, दिल्ली, उत्तर प्रदेश के अधिकतर भागों में सुबह के समय घना कोहरा छाने के साथ साथ काफ़ी ठंड का प्रकोप देखा जा सकता है, यानी कि एक बार फिर से शीत लहर चलने की संभावनाएं हैं। तो दोस्तों ये थी आज की मौसम जानकारी। जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर ले। मिलते हैं एक नई मौसम जानकारी के साथ, तब तक के लिए सभी दोस्तों को नमस्कार।